सब्सक्राइब कीजिए shyama tips चैनल को और इस बेल आइकन को दबाइए ताकि आप लोगों को मिल सके हमारी लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले।
Hello friends, welcome to my YouTube channel. Friends, आज मैं आप लोगों को बताने जा रही हूँ अरबी की सब्जी और पत्तों के फायदों के बारे में। कैसे अरबी की सब्जी और पत्ते हमारे स्वास्थ्य के लिए लाभकारी होते हैं। आपने अरबी की सब्जी जरूर खाई होगी। भारत में सभी राज्यों में अरबी खाई जाती है। इसमें विटामिन, Potassium, Calcium, प्रोटीन के अलावा Iron आदि महत्वपूर्ण पोषक तत्व रहते हैं। अरबी शरीर को ताकत देती है। अरबी में भारी फाइबर और कैलोरी की कम मात्रा की वजह से यह वजन घटाने का काम भी करती है। अरबी शीतल, भूख को बढ़ाने वाली, बल की वृद्धि करने वाली और माताओं में शिशु के लिए दूध बढ़ाने वाली एक प्रमुख सब्जी है। अरबी के सेवन से पेशाब अधिक मात्रा में होता है, कफ का नाश होता है। इसके पत्तों में बेसन लगाकर बनाया गया पकवान स्वादिष्ट और रुचिकर होता है, फिर भी उसका अधिक मात्रा में सेवन करना उचित नहीं होता है। आपने अरबी की सब्जी का सेवन तो किया ही होगा, यह हर घर में बनती हुई देखी जा सकती है। पर क्या आप जानते हैं कि अरबी के पत्ते भी आपके स्वास्थ्य के लिए काफी फायदेमंद होते हैं। अरबी के पत्तों में अधिक मात्रा में विटामिन ए, बी, सी के अलावा Calcium और Potassium एंटीऑक्सीडेंट पाया जाता है, जो आपके शरीर के लिए काफी फायदेमंद है। आसानी से मिल जाने के बावजूद अरबी बहुत अधिक लोकप्रिय सब्जी नहीं है। अरबी को कई नामों से भी जाना जाता है, इसे सभी बहुत ही पसंद करते हैं। तो फ्रेंड्स, अब मैं आप लोगों को बताऊंगी अरबी के फायदों के बारे में। पहला जो इसका हमें फायदा होता है वो है जोड़ों के दर्द के लिए। यदि आप जोड़ों के दर्द से परेशान हैं तो इस समस्या से निजात पाने के लिए आप रोज अरबी के पत्तों का सेवन करें। इससे जोड़ों के दर्द में आपको काफी राहत मिलेगी। दूसरा जो इसका फायदा है वो है शरीर पर दाने होने। अगर आपके शरीर पर दाने हो गए हैं जिसके लिए आपने न जाने कितना उपचार करवा लिया होगा लेकिन आराम नहीं मिलता है, तो आप एक बार अरबी के पत्ते को ट्राई करें। इसके लिए इसके पत्तों को जलाकर इसकी राख को नारियल के तेल में मिलाकर लगाएं, आपको खुद ही फायदा नजर आने लगेगा। तीसरा जो इसका फायदा है वो है यह तनाव को दूर करता है। अरबी में सोडियम की अच्छी मात्रा पाई जाती है। इसके अलावा ये Potassium और Magnesium के गुणों से भी भरपूर है, जिसके चलते ब्लड प्रेशर नियंत्रित रहता है। साथ ही ये तनाव दूर रखने में भी मददगार है। चौथा जो इसका फायदा है वो है गुर्दे, मांसपेशियां और शरीर की नसों को यह ठीक करता है। अरबी में मौजूद गुण चेहरे से संबंधित समस्या को ठीक करते हैं और त्वचा पर पड़ी झुर्रियों को भी ठीक करता है। अरबी खाने से गुर्दे, मांसपेशियां और शरीर की नसें सभी ठीक रहकर काम करती हैं। इसमें मौजूद Potassium शरीर को कमजोरी नहीं आने देता है।
पांचवा जो इसका फायदा हमें होता है फ्रेंड्स, वो है यह चेहरे की झुर्रियों को हटाता है। अरबी त्वचा के सूखेपन और झुर्रियों को भी दूर करता है। सूखापन चाहे आंतों में हो या सांस नली में, अरबी खाने से आपको लाभ होगा। छठवां जो इसका फायदा हमें होता है फ्रेंड्स, वो है ब्लड प्रेशर के लिए। ब्लड प्रेशर के रोगियों को रोज अपने खाने में अरबी का प्रयोग करना चाहिए। अरबी ब्लड प्रेशर को नियंत्रित रखती है। अरबी डायबिटीज के रोगियों के लिए भी फायदेमंद होती है। अगला जो इसका फायदा फ्रेंड्स हमें होता है वो है कोलेस्ट्रॉल के लिए। दिल की बीमारी से बचने के लिए अरबी की सब्जी का सेवन करना चाहिए। यह कम वसा और कम कोलेस्ट्रॉल वाली होती है। विटामिन ई और फाइबर की अधिक मात्रा होने से यह दिल की सेहत अच्छी रखती है। फ्रेंड्स, इसके अलावा यह हृदय रोग, ट्यूमर, डिप्रेशन, पेशाब की जलन, मां और बच्चे के लिए, रक्तपित्त के लिए, फोड़े फुंसी के लिए, इन सभी के लिए यह काफी फायदेमंद साबित होता है। फ्रेंड्स, अब मैं आप लोगों को बताऊंगी, आपको कुछ और भी बातों का ध्यान रखना होगा, जैसे कि जिन लोगों को गैस बनती हो या घुटनों में दर्द की शिकायत या खांसी हो, उनके लिए अरबी का अधिक मात्रा में उपयोग करना हानिकारक हो सकता है। अरबी की सब्जी को हमेशा कम ही तेल में बनाएं। अरबी को आप करी और फ्राई करके भी खा सकते हैं। अरबी को कच्चा नहीं खाना चाहिए। तो फ्रेंड्स, ये था अरबी के सब्जी के फायदे और अरबी के पत्तों के फायदों के बारे में। आप लोगों को मेरे द्वारा दी गई ये हेल्थ इन्फॉर्मेशन कैसे लगी, प्लीज अपने कमेंट्स के द्वारा मुझे जरूर बताएं। और अगर आप लोगों को मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो मेरी वीडियो को लाइक करें, अपने फ्रेंड्स के साथ मेरी वीडियो को शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you for watching my video.